नमस्कार दोस्तो आप ही में से एक फार्मर का ये सवाल है कि सर हम इसा क्या खिलाएं अपने बकडियों को कि हमारे बकडियों के जो बच्चे हैं वो पेट में नस्थ ना हो जाए क्यूंकि already हमारी एक बकडी के तीन बार बच्चे पेट में ही नस्थ हो चुके हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो बकडी के पेट में बच्चे नस्ट होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं बट जैसा कि आपने पूछा कि क्या खिलाया जाए कि आपके बकडी के बच्चे नस्ट ना हो तो इसके लिए आप अगर आपकी बकडिया कमजोड है तो उन में भीटामिन और मिनरल मिक्स्चर का इस्तमाल कीजिए और सबसे बेस्ट है कि आप इधर उदर का फीड नहीं, चोकर, मक्का, भुसी ये सब ना खिला कर कोई अच्छी कमपनी का बैलेंस फीड का इस्तमाल करें तो आप एक अच्छा क्वालीटी का बैलेंस फीड का इस्तमाल कीजिए इसके बाद आप मिनरल मिक्स्चर और भीटामिन्स का इस्तमाल कीजिए और इसके बाद भी आप सही समय पे अपने बकडियों को डी वार्मिंग कीजिए और उसके बाद उन्हें लिवर टॉनिक तो क्रीमी नासक का इस्तमाल ना करें, बहुत सारे farmers ऐसे भी है जो कहते हैं कि गर्बती बकडियों को क्रीमी नासक दिया जा सकता है तो हाँ आप दे सकते हैं but इसे देने की कोई खास जørल्वत नहीं रहती है तो आप अपने बकडियों को प्रेगनेंट ठालात में क्रीमी ना कि आपड़ेंगे